Hi friends, welcome back to my channel. आज का वीडियो बहुत ही यूजफुल है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेकार लाइटर अगर आपका भी ख़राब हो गया लाइटर तो देखिए हमें क्या करना है, आप इसे गैस के ऊपर करिए गरम और हमें इसे गैस नहीं जलानी है, ये ठीक नहीं होएगा। तो देखिए हमें इसे दूसरा काम करना है और लाइटर ना टाइम टू टाइम ख़राब होते ही रहते हैं। तो देखिए हमें इसे अच्छे से गर्म कर लेना और बहुत जल्दी ये लाइटर गर्म हो जाता है। उसके बाद हम करेंगे अपने बाल कर्ल। महँगे से महँगे मशीन हम मार्केट से लेके आते हैं और या फिर पार्लर से करवाते हैं। एक बार लाइटर गर्म करने से ही मेरे देखिए मैंने थोड़ा सा ही रोल किया था, ज़्यादा देर तक नहीं रहने दिया था और बाल कर्ल हो जाते हैं बहुत अच्छे तरीके से। अगर हम इसे थोड़ा ज़्यादा गर्म करेंगे ना तो एक मतलब बिल्कुल मशीन की तरह ही आपके बाल कर्ल हो जाएँगे। दूसरा आइडिया मेरा है पराठे को लेके। पराठे जब भी हम बनाते हैं तो देखिए हम बना के रख देते हैं और बनाने के बाद ना ये बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं। अगर गर्मा गर्म पराठे तो सबको ही पसंद आते हैं, लेकिन जब पराठे ठंडे हो जाते हैं अब बार बार बनाना भी पॉसिबल नहीं होता। और देखिए इस तरीके से हमें क्या करना है ना, पराठे को बना के रखना है, लेकिन उस पर घी नहीं लगाना, रोटी पे ना हमको घी नहीं लगाना है। देखिए मैंने ना इस तरीके से बना लिया। अब ये पराठा है ना, ये तो बिल्कुल भी ठंडा हो जाएगा और ठंडा पराठा तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता खाने में। अब जो परा, पराठा हमने बनाना है ना तो मैंने सेका नहीं, सेका है और इसमें घी हमें नहीं लगाना। और देखिए इस तरीके से हमें पराठे को निकाल लेना है। और जब भी हमको पराठा खाना होगा ना, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, तो हम क्या करेंगे, इसमें उसी समय घी लगाएँगे जब भी हमें पराठा खाना होगा। तो देखिए मैं यहाँ पे पराठों को बिना घी के ही बना ले रही हूँ, बिना घी के ही सेक रख लूँगी, सेक के रख लूँगी। और आप क्या कर सकते हैं, जब आप, अगर आपको कहीं जाना भी है ना तो आप इस तरीके से बना के रख जाओ और जब भी बच्चों को खाना होगा तो ये घी लगा के गर्म तो कर सकते हैं और बहुत ही ईजी है ये। और बार बार जब हम पराठे बनाते हैं, रोटी बनाते हैं ना, तो ये गंदा हो जाता है, सारी सेल्फ गैस वगैरह पूरा गंदा हो जाता है और बार बार इसे साफ करना बहुत मुश्किल होता है। इतना ठंडी में तो बहुत मुश्किल काम है ये। तो देखिए पराठे तो गर्मा गर्म ही अच्छे लगते हैं, चाहे ठंडी हो या फिर गर्मी। अब मैं ये काउंटर को अच्छे से साफ कर लूँगी, लेकिन जब भी हमें पराठे सेकने होंगे उसके बाद अभी हमारा जो काउंटर है ना ये बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और पराठे हमने बना के रख दिए हैं, अब तो गंदा होने का मतलब ही नहीं बनता। अब देखिए जो पराठे हैं ना, दो से तीन घंटे इन्हें हो गए हैं। अब इन्हें फटाफट से सेक लेते हैं और बिल्कुल वही वाला पराठा जैसे तवे वाला ऐसा लगेगा ना कि जैसे हमने बिल्कुल अभी अभी ही पराठा बनाया है और ये तवे वाला ही पराठा आप खा पाएँगे। तो देखिए मैंने तवा गरम कर लिया है और यहाँ पे हम फटाफट से इसमें घी लगा देते हैं और इसको सेक लेंगे बिल्कुल वही पराठे की तरह जैसे हम नॉर्मली पराठे सेकते हैं उसी तरह से इसे सेक लेंगे। तो आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि ये पराठा अभी बनाया है या फिर ये पहले का बना हुआ है। तो है ना कमाल की ट्रिक, एक छोटी सी ट्रिक से आप गर्मा गर्म पराठे खा सकते हैं और आप बना के भी ढेर सारे रख सकते हैं। जब मर्जी आपको बनानी हो या खाने हो तो उसके बाद आप फटाफट से घी लगा लीजिए और सेक लीजिए, या फिर आपको कहीं जाना हो।
तो भी आप बना के रख के जा सकते हैं और फटाफट से घी लगा के तो बच्चे भी बना लेंगे और हस्बैंड लोग भी, क्योंकि जेंट्स को थोड़ी मुश्किल होती है रोटी पराठे बनाने में। तो देखिए फटाफट से इस तरीके से तो घी तो कोई भी लगा सकता है, बच्चे हों या बड़े। और ना ही सेल्फ गंदी होगी, ना ही आपको ठंडे पराठे खाने को मिलेंगे। गर्मा गर्म पराठे भी आप छोटी सी ट्रिक से खा सकते हैं और ढेरों सारे पराठे एक बार बना के रख दीजिए और जब भी खाने हो तो फटाफट से घी लगा के गर्म करके खा सकते हैं। तो है ना कमाल की ट्रिक। अब आप भी इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कमाल की ट्रिक है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ़। नेक्स्ट आइडिया है मेरा पतीले बर्तन कोई से भी हो, आपके जल जाते हो। देखिए मेरा पतीला ना बुरी तरीके से जल गया और हुआ क्या, मैं इसको रख के भूल गई थी क्योंकि मुझे इसमें आ, कुछ काम करना था। तो देखिए मैं इसको रख के भूल गई और ये ना बस खाली पतीला ही गैस पे रखा रह गया और बिल्कुल भी पूरी तरीके से काला पड़ गया है। मेरा जो पतीला है ना पूरा ही काला पड़ गया है। अब इसे साफ़ कैसे करेंगे, मैंने ले लिया यहाँ पे हार्पिक। आपको ना इसमें हार्पिक लगा देना और हार्पिक लगा के इस तरीके से पूरे में जितना भी आपका एरिया जो है जला हुआ है उस वहाँ पे आप सारे में हार्पिक लगा दीजिए। ये जो इस तरीके के जला हुआ होता है ना, ये साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि ना इसमें ये बिल्कुल डायरेक्ट गैस पे जला हुआ है और खाली बर्तन जला हुआ है। अगर इसमें कुछ सामान रखा होता, कुछ दूध होता या फिर कोई सब्ज़ी वगैरह होती तो उस तरीके से अगर जला होता ना वो तो फिर भी निकल जाता है पानी से, लेकिन ये मैंने कितना ही रगड़ लिया लेकिन ये बिल्कुल भी साफ़ नहीं हो रहा है। अब देखिए इस तरीके से आप ना इस पर हार्पिक रगड़ दीजिए। अगर आपका भी बाई चांस अगर मेरी तरह आप भी लापरवाह हैं या कभी हो जाता है इस तरीके से तो तो देखिए इस तरीके से हार्पिक को सारे में लगा के रख दीजिए जो भी बर्तन आपका है, और पूरे बर्तन पे आपको लगा देना है, अंदर बाहर जो भी एरिया जहाँ पे भी जला हुआ है तो सारे में आप हार्पिक लगा के छोड़ दीजिए। अब आप जैसे ही हार्पिक लगा के छोड़ देंगे ना, दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे ना जो भी जला हुआ एरिया होगा ना आपके बर्तन का, वो एरिया बिल्कुल भी ठीक हो जाएगा। आप यकीन ही नहीं कर सकते। ये देखिए मतलब आपको दिख रहा होगा ना कि रगड़ते रगड़ते ही ये एकदम से धीरे धीरे से निकलने लगा। और जो ऐसा जला हुआ बर्तन होता है ना, इसे साफ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, आपको पता ही होगा क्योंकि जो आ, हम लोग जो काम करते हैं ना, हमको पता रहता है कि ये बर्तन बिल्कुल भी साफ नहीं हो सकते। अब देख रहे हैं ना आप, दो से तीन मिनट बाद ही जो पतीला है ना वो बिल्कुल चमक गया, उसने सारा जो जलापन था ना उसका सब छूट गया अपने आप ही। ये देखिए अब इसको हल्का हल्का सा हमें इस और थोड़ा रगड़ना पड़ेगा क्योंकि इसे अच्छे से एक बार हम साफ कर लेते हैं। मैंने स्क्रब ले लिया, अब स्क्रब में भी मैं थोड़ा सा हार्पिक डाल दूंगी। अब आपको ना विम लिक्विड या कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, आप इसमें हल्का सा हार्पिक डाल लीजिए और उसके बाद आप इसे रगड़ेंगे स्क्रब से। ये देखिए अब ज़्यादा तेज़ी से आपको नहीं रगड़ना है क्योंकि हमने जो लोहे वाला जूना होता है ना वो भी इसमें नहीं लगाया हुआ है। बर्तनों में निशान पड़ जाते हैं और बिल्कुल भी बर्तन अच्छे नहीं लगते, स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आप हल्का हल्के हाथ से इसे रगड़ लीजिए और जो बर्तन है ना आपका जला हुआ बिल्कुल भी क्लीन हो जाएगा।
जो उसमें जला हुआ पार्ट था वो सारा निकल जाएगा। अब जो आपको ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा है ना, ये जला हुआ नहीं है, ये बस पतीला ही एल्यूमिनियम वाले जो पतीले होते हैं ना, ये ऐसे हो जाते हैं, पता नहीं क्यों, और ये जला हुआ बिल्कुल भी नहीं है, ये बस काला हो गया है क्योंकि ये एल्यूमिनियम ही है, ये इस तरीके से इसमें निशान से पता नहीं क्यों बन गए, ये देखिए, और जो जला हुआ है वो सारा निकल गया है। अब है ना कमाल की ट्रिक, हार्पिक से ही हमने ना ही हमको मेहनत करनी पड़ी और ना ही हमारा इसमें समय लगा है, और फटाफट से हमने ये हार्पिक लगा के ही छोड़ दिया था, और जो हमारा पतीला है वो बिल्कुल भी साफ हो गया है। देखिए, बस इसे हमें पानी से वॉश कर लेना और इससे हम हल्का सा इसमें बिम लगा लगा लेंगे। बिम लगा के इसे हम हल्का सा स्क्रब से रगड़ लेंगे और उसके बाद जो हार्पिक लगाया हुआ था ना, उसे हमें निकाल लेना है अपने बर्तन से। अब आपके कोई से भी बर्तन हो, कोई से भी कैसे भी जल जाए तो देखिए इस तरीके से आप साफ कर सकते हैं, ना ही आपको मेहनत लगेगी, ना ही आपका समय लगेगा और मिनटों में ही आपका जो जला हुआ बर्तन है वो चमक जाएगा। है ना कमाल की ट्रिक। तो चलिए आप भी इस ट्रिक से अगर आपके बर्तन जल जाते हैं तो इस ट्रिक से आप भी साफ कर लीजिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अपने नियर और डियर में शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।